This video is just for entertainment purpose. Everything said in this video doesn't mean to hurt anyone. Enjoy.
Hello guys, Mirchi News में आप लोगों का स्वागत है। तो हम बात करते हैं दीदू की। एक्चुअली जो ये लोग टाइटल्स डालते हैं उनके, देखो टाइटल जब ये लोग डालते हैं तो ऑब्वियसली हर कोई जो है वो इस तरह का टाइटल डालना चाहता है कि इंसान जब एक बार टाइटल को देखता है तो उसको क्लिक करे, राइट? तो वो अपनी सोच के हिसाब से मतलब कितना क्रिएटिव उसको बना सकता है, कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकता है, थंबनेल हो या टाइटल हो, सब लोग बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या उसमें हम अपनों को ही बुरा बना देते हैं? क्या हम उसमें उन्हीं चीज़ों का यूज़ करते हैं जो अगर कोई और लोग हमारे बारे में बोलते हैं और वो हमें बुरा लगता है? और अगर आपको बुरा लगता है और आप उन्हीं चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप दूसरे लोगों पर ब्लेम कैसे लगा सकते हैं कि वो लोग हमें इस तरह से बोल रहे हैं या लोग हमें इस तरह से कमेंट कर रहे हैं? चलो अगर समझ नहीं आया तो अच्छे से बताती हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं दीदू की। पीछे चले जाते हैं कुछ दिन पहले, जहाँ पर वो अपने हस्बैंड की दूसरी शादी करवाने की बातें कर रही थी, राइट? उन्होंने टाइटल भी यही डाला था, हस्बैंड की दूसरी शादी, राइट? तो उन्होंने क्यों डाला था? उनका कहना था ऐसा कि लोग लोगों ने मुझे देखो किस तरह के कमेंट किए हैं कि अगर तुम्हें बेबी नहीं हो रहा है तो तुम्हारे हस्बैंड को दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, जो कि उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, उनके दिल को हर्ट हुआ था, राइट? ये बात सुनकर, ये वाला कमेंट पढ़कर, ओके। तो दीदू, जो चीज़ पढ़कर आपको दुख हुई वो आपको इग्नोर करनी चाहिए थी या अपने सीने से लगाकर बैठना चाहिए था उसको? मतलब आपने उस कमेंट को इतना ज़्यादा सही समझा कि आपने उसको एज ए टाइटल यूज़ किया। क्यों दीदू? सिर्फ और सिर्फ लोगों का जो अट्रैक्शन, अटेंशन थी वो पाने के लिए, राइट? क्योंकि अगर आप ये लिखोगे तो ओ लोगों के दिमाग में आएगा अपने हस्बैंड की दूसरी शादी करवा रही है, चलो इस व्लॉग को देखते हैं। तो इसका मतलब लोगों ने जो कमेंट किया था वो सही किया था, आपको उस बात का बुरा नहीं लगना चाहिए था। क्योंकि अगर आप उस, आपको उसी बात का बुरा लग रहा था तो फिर आपने ये टाइटल क्यों डाला भैया? अगर हमें कोई चीज़ पसंद नहीं आती तो हम उसको सीने से लगा के बैठते हैं या उसको इग्नोर करना चाहिए। सब लोग आपको यही समझाते हैं। और ऐसा तो है नहीं कि इनको सब सारे के सारे नेगेटिव नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, पॉजिटिव भी आते हैं ना। मतलब कुछ लोग होते हैं जो इस तरह की बातें करते हैं कि हस्बैंड की दूसरी शादी करवा दो या ऐसा नहीं हुआ तो अच्छा हुआ, ये नहीं बोलना चाहिए लोगों को, लेकिन हम सबके मुंह तो नहीं पकड़ सकते, राइट? तो वो लिखेंगे। अगर आपको कोई ऐसी चीज़ लगती है कि वो बुरी है तो वो इग्नोर करनी चाहिए उसको। तो आप हाईलाइट कर रहे हो कि देखो इस तरह के कमेंट आते हैं और मैं उसको टाइटल बना लेती हूँ। तो यानी कि आपके टाइटल और थंबनेल जो होते हैं, क्या वो आइडियाज़ भी आप अपने नेगेटिव कमेंट से ही पिक करती हैं?
बोलिए। तो गाइस आपको क्या लगता है, ये चीज़ें जिसको ये लोग ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इंसान जिसने मुझे कमेंट किया है उसकी सोच कैसी है, वो लोग हमारे बारे में कैसा सोचते हैं, लेकिन आपने ये टाइटल डाल के आपके खुद के बारे में, आपके हस्बैंड के बारे में क्या नेगेटिव सोच नहीं रखी? आप बताइए दीदू, जो चीज़ आपको बुरी लगी उसी को आपने यूज़ किया, राइट? और ये दीदू तक ही सीमित नहीं है, ये बात मैंने अभी अपने पिछले वीडियो में अक्कू के लिए भी बताई थी कि किस तरह से उन्होंने अपने वाइफ के लिए कहाँ तक बोल डाला कि आधी रात को ढूंढ के लाया वाइफ को, मतलब इस हद तक आप लोग चले जाते हो। और अभी पप्पू को भी देख लो, पप्पू कौन सा पीछे है भैया, जब बॉस इनकी हेड, जो इनके यूट्यूबर की जो ये कह सकते हैं कि प्रिंसिपल है इनके लिए, इन, इस फैमिली के लिए, जो वैसी हैं और जैसी उन्होंने शिक्षा दी है अपने छोटे भाई बहनों को और अब अपने उन अक्कू को भी, तो बिल्कुल फॉलो कर रहे हैं भैया। पप्पू को देखो, पप्पू ने क्या टाइटल डाला, पप्पू ने कहा कि हमें बुरा बनाकर चली गई। पूरा व्लॉग अच्छे से दिखाया, अच्छे से अपने भांजे के साथ खेल रहे हैं, नानी खेल रही है अपने दोते के साथ, सब कुछ अच्छा अच्छा दिखा रहे हैं, राइट? उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। प्रीतो आती है, मिलती है, चली जाती है, ना वो रुकी ना कुछ और की, अपना शाम को चली जाती है और पप्पू ही उनको ड्रॉप करके आते हैं। उसके बाद पप्पू अपनी मम्मी के साथ स्पेशल बैठते हैं और बोलते हैं कि मम्मू मम्मी कमेंट में क्या था बताओ। मम्मी को याद नहीं आता वो शादी वाला। पप्पू मन में लड्डू फूटे हैं, शादी करवा दो इसकी। तो चलिए आगे क्या होता है कि पप्पू अपनी मम्मी को याद दिलाते हैं कि वो शादी वाला जो मेरी शादी का कमेंट था उसके बाद क्या क्या लिखा था लोगों ने, बताओ ना। मतलब पप्पू आपके लिए वो इतना ज़्यादा आपको इतना पसंद आया वो चीज़ें जो आप अपनी मम्मी से यहाँ बुलवा रहे हो, लोगों ने आपके लिए अच्छे अच्छे कमेंट किया, आप उन लोगों को तो छोड़ देते हो, तो उन लोगों को इग्नोर करते हो और जो इस तरह के मैसेज करते हैं जो आपको पसंद नहीं आते उनको आप हाईलाइट करते हो। इतना ही नहीं, उनको सिर्फ बोलते ही नहीं हो कि हमें इस तरह के कमेंट्स किए हैं और ये हमें पसंद नहीं आए, इवन आप उन्हीं कमेंट्स को अपना टाइटल भी बना डालते हो। क्योंकि पप्पू इस व्लॉग में अपनी मम्मी के साथ बैठकर ये बोलते हैं कि उनको कुछ इस तरह के कमेंट्स आए हैं कि देखो अब तुम्हारी मम्मी बीमार हो गई है तो प्रीतो तुम्हारे घर आएगी, तुम प्रीतो को बुलवाने के लिए अपनी मम्मी को बीमार कर रहे हो, या तुम लोगों की ये एक्टिंग है जिसकी वजह से प्रीतो तुम्हारे घर में आ जाए। तो पप्पू का कहना है कि हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया था, देखो लोग हमारे लिए किस तरह के कमेंट्स कर रहे हैं। पप्पू को लगा ना, और ऑब्वियसली प्रीतो को भी लगा होगा, लेकिन आपने क्या किया, आपने तो जो चीज़ आपको बुरी लगी थी वही अपना टाइटल बना डाला है।
मतलब क्या आपको भी सच में यही लगा कि वो आप लोगों को बुरा बनाकर चली गई है? क्योंकि देखो, ये टाइटल तो आपने लिखा है कि हमको बुरा बनाकर चली गई। आप प्रीतो के भाई हो और भाई होकर आप खुद अपनी बहन के लिए ऐसी बातें एज अ टाइटल लिख रहे हो। पर जिन लोगों ने आपको ये कमेंट किया था वो आपके फैमिली मेंबर तो नहीं थे, राइट? तो आपको बुरा नहीं लगना चाहिए। लेकिन प्रीतो तो आपकी बहन है और आप अपनी बहन के लिए ऐसा टाइटल यूज़ कर रहे हो। पप्पू, थोड़ा दिमाग लगाओ कि ज़्यादा खतरनाक वो लोग हैं या आप खुद हो। याद है जब आपकी बहन अक्कू के साथ होटल में जाती है, आपने क्या कहा था? चली गई, बिना बताए चली गई है, राइट? यही बोला था ना आपने। बार बार यही लिखते हो, प्रीतो हमें बिना बताए चली गई, ससुराल चली गई, यहाँ चली गई, यही बोलते हो ना। तो मतलब आप खुद अपनी बहन के लिए नेगेटिव कमेंट कर रहे हो, इसका मतलब तो। तो गाइस देखिएगा, एक तरफ तो ये लोग बातें करते हैं कि इन लोगों पर कमेंट्स का कोई असर नहीं होता है, वो कमेंट्स पढ़कर इनको बहुत बुरा लगा, और दूसरी तरफ उन्हीं कमेंट्स को यूज़ करते हैं डॉलर्स कमाने के लिए, अपनों को ही हर्ट करने के लिए। I don't know hurt होते हैं या नहीं, मे बी इन्होंने एक अपना प्रोफेशन समझ लिया है कि जैसे मर्जी टाइटल डालो, हम एक दूसरे को जो है डाल सकते हैं, एक दूसरे का नाम यूज़ कर सकते हैं, कहीं तक एक दूसरे को गिरा सकते हैं और कोई आपस में बुरा नहीं मानेगा। लेकिन हाँ, वही बातें जब इनके व्यूअर्स कर देते हैं तो इनको सुइयां चुभने लगती हैं। अब दीदू, दूसरी शादी की बात आपके व्यूअर्स ने बोली थी, वो तो कहे प्राया था, लेकिन आपने खुद ने क्यों बोली फिर? क्यों टाइटल डाला और क्यों इवन आपने दावा भी किया कि हाँ वो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं? इसी तरह से पप्पू ने भी, व्यूअर्स ने तो सिर्फ बात लिखी, अपना पॉइंट ऑफ व्यू लिख दिया कि भैया हमें ऐसा लगता है कि आप ये सब ड्रामे कर रहे हो।
लेकिन
पप्पू आपने क्या किया, आपने उन्हीं कमेंट्स को अपना टाइटल बना के डाल दिया कि हमें बुरा बनाकर चली गई है। तो आपको फील हुआ होगा ना कि आपको बुरा बनाकर चली गई है, तब भी आपने ये टाइटल लिखा है। मतलब आप ही लोग अपने परिवार वालों के लिए अगर ये भावना रखते हो तो दूसरों से क्या एक्सपेक्ट करते हो भैया? ये डबल फेस है अपना, उतार के साइड में रख दो, ठीक है। बार बार मत बोलो कि हमें ये कमेंट जो है वो बुरे लग रहे हैं, आप क्यों करते हैं। टाइटल के आइडियाज उन्हीं कमेंट से लेते हो, अच्छे कमेंट से तुम लोग नहीं लेते हो। जो कमेंट्स तुम्हारे फेवर में किए जाते हैं उनसे तुम्हें कोई आइडिया नहीं मिलता, ना तुम उनको एज ए टाइटल यूज करते हो। लेकिन हाँ, जब थप्पड़ लगाने की बारी आती है, गालियां देने की बारी आती है, तो व्यूअर्स पे चढ़ जाते हैं कि व्यूअर्स हमको ऐसा बोलते हैं। आपके बहुत से व्यूअर्स होते हैं जो आपके अंधभक्त भी होते हैं, अगर आप गलत भी करते हो तो भी आपकी वाहवाही करते हैं। कभी उनके टाइटल बना के डालो ना, क्यों नहीं डालते? क्यों? क्योंकि आप लोग उनको कोई इंपॉर्टेंस नहीं देते हो, आपके लिए वो कोई, कोई भी महत्व रखते ही नहीं है, राइट? और ऐसा आपके एक व्यूअर ने भी बोला था कमेंट बॉक्स में कि दीदू आप नेगेटिव कमेंट्स वालों के बारे में हमेशा बात करते हो, उनके कमेंट्स को इवन अपने व्लॉग्स में भी दिखाते हो कि देखो मुझे ये कमेंट आया है, लेकिन हम लोग जो मरे जाते हैं आपको पॉजिटिव कमेंट कर करके, उनके बारे में आप बात तक नहीं करते। जी हाँ, इसी तरह से है ये कंट्रोवर्शियल फैमिली। अगर इनको कोई अच्छी अच्छी बातें करता है ना अंधभक्त बनकर, मतलब हाँ में हाँ मिलाते रहो, इनको ये कुछ पूछने वाले भी नहीं है।
लेकिन इनको कोई अपने काम की, अपने मतलब की चीज़ लगती है कि हाँ इसने मुझे नेगेटिव कमेंट किया है, पर मैं इसको अपना टाइटल बना के चिपका डालूंगी, पूरा एक व्लॉग बन सकता है इसके ऊपर। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम इन लोगों की ये बात मान लें कि कमेंट्स का इन लोगों पर कोई असर नहीं होता है, इसका मतलब जब इनके लिए कुछ ऐसे कमेंट्स आते हैं जिनको ये पसंद नहीं करते, वो सब ड्रामा किया जाता है व्लॉग्स बनाने के लिए। क्योंकि बेफालतू में एक कंटेंट तो मिल ही जाता है ना कि मुझे इस तरह के कमेंट मिले हैं, देखो मुझे बुरा लगा है। एक्चुअली में बुरा तो नहीं लगता, वो तो उनको अच्छा लगता है क्योंकि उनको आइडियाज़ मिलते हैं, नए नए आइडियाज़ मिलते हैं किस तरह के टाइटल बनाएं, नेक्स्ट वीडियो हमारा क्या होगा। तो वो तो एक तरह से इनके लिए खजाना है। जो नेगेटिव कमेंट है वही तो खजाना है भैया। पॉजिटिव कमेंट करने वाले को पूछता ही कौन है आखिर इनके व्लॉग्स में, बताइएगा। बेचारे लिखते रहते हैं दीदू तुम बहुत अच्छी हो, ये है वो है, पर क्या दीदी ने कभी कोई अच्छा कमेंट उठा के चिपका के अपने व्यूवर्स को दिखाया है कि देखो ये कितने अच्छे लोग हैं, मेरे बारे में तारीफ़ कर रहे हैं? क्या उन्होंने कभी किसी अच्छे जो उनका कमेंट होता है उसको टाइटल बनाया है? नहीं। क्यों? क्योंकि अच्छे को बनाएंगे तो कंट्रोवर्सी कैसे होगी भैया, और जहाँ कंट्रोवर्सी होगी वहीं तो डॉलर्स आएंगे ना। तो अब समझ आया कि नेगेटिव कमेंट करने वालों की इतनी ज़्यादा जो है आरती क्यों उतारी जाती है, व्लॉग में बिठाया जाता है, पूजा पाठ की जाती है, किस लिए? कंट्रोवर्सी के लिए, डॉलर्स कमाने के लिए। तो गाइस किसकी कितनी ज़्यादा वहाँ पर इम्पोर्टेंस है वो अपने आप जाकर देख सकता है, राइट? हमें तो कुछ ज़्यादा बताने की देखो ज़रूरत है नहीं भैया। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका जो कमेंट है वो नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम उनके टाइटल के रूप में आए तो जाके कर दीजिएगा उनको कमेंट। वैसे उन लोगों को कमेंट का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन दिल ही दिल में लड्डू फूट पड़ते हैं कि अरे वाह ऐसा कमेंट आया, चलो इसको टाइटल के रूप में यूज़ करते हैं। अरे भैया सीधी सी बात है, अगर आपको वो कमेंट पसंद नहीं आया तो डिलीट मारो, डिलीट नहीं भी मारना तो जस्ट इग्नोर करो यार, क्यों फालतू में उसको इतनी तवज्जो देनी। ओके एक बात बताती हूँ, चलो मेरा रिएक्शन चैनल है, राइट? अब आपको क्या लगता है यहाँ पे सारे पॉजिटिव पॉजिटिव कमेंट्स आते हैं, और मैंने I think आज तक कभी बोला भी नहीं कि मुझे इस तरह का नेगेटिव कमेंट आया, लोग मुझे ये बोल रहे हैं, कभी सुना आप लोगों ने? क्यों बोलूँ भैया, मुझे क्यों इंपॉर्टेंस देनी है उन लोगों को, भाड़ में जाए वो। देखो गाइस, जिसको भी किसी भी व्लॉगर के बारे में, किसी भी यूट्यूबर के बारे में अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना है तो रखें, लेकिन चीप लैंग्वेज, गालियाँ, बद्दुआएँ, ये प्लीज़ किसी के लिए भी, चाहे वो कोई भी हो, कोई भी हो, ठीक है, उसके बारे में प्लीज़ यूज़ ना करें। सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी। पॉइंट ऑफ व्यू रखना और गालियाँ देना, there is a lot of difference, right?